Construction of congruent angles. इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम Congruent Angles किस तरह से कंस्ट्रक्ट करते हैं। कंग्रेंट का मतलब होता है सेम, एक जैसा। यानी अगर हमें एक एंगल दिया जाए और हमें उसी जैसा एक और एंगल ड्रॉ करना हो तो हम किस तरह से कर सकते हैं। इसके लिए हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। Construct an angle of 50 degrees using a protractor. यानी पहले हमने प्रोटेक्टर की मदद से 50 डिग्रीज का एंगल ड्रॉ करना है and then construct a congruent angle to it using a pair of compass. तो उसके बाद हमने इसी जैसा एक और एंगल ड्रॉ करना है जो कि हम प्रोटेक्टर से नहीं करेंगे बल्कि कंपास की मदद से करेंगे। तो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने 50 डिग्रीज का एंगल यहाँ पर ड्रॉ करना है, तो हम एक स्केल लेते हैं और एक स्केल की मदद से यहाँ पर एक रे ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमने एक रे ड्रॉ कर ली है और इस रे को हम नाम दे देते हैं ए बी, और ये रे है इसलिए एक पॉइंट फिक्स होगा और दूसरी तरफ एरो हेड होगा। इसके बाद अब हमने पॉइंट ए के ऊपर प्रोटेक्टर रखते हुए 50 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। तो प्रोटेक्टर लेते हैं, इसका मिडल पॉइंट पॉइंट ए के ऊपर रखेंगे और इसकी जीरो वाली लाइन को रे ए बी के ऊपर इस तरह से रख देंगे। अब हमने क्या करना है, हमने 50 डिग्री का एंगल यहाँ पर ड्रॉ करना है, तो जीरो से देखते हुए जाएंगे और 50 के सामने यहाँ पर निशान लगा देंगे। ये हमने 50 डिग्री के सामने निशान लगा दिया है। अब हम प्रोटेक्टर को रिमूव कर सकते हैं। स्केल की मदद से इस निशान को पॉइंट ए से ज्वाइन कर देंगे। इस तरह से हम स्केल रखेंगे और पॉइंट ए को इस निशान से ज्वाइन करते हुए एक रे ड्रॉ कर लेंगे। तो ये जो हमने रे ड्रॉ की है इसको हम नाम दे देते हैं ए सी का। ये हमारे पास एंगल ड्रॉ हो गया है 50 डिग्रीज का। तो ये हम अपने स्टेप्स में लिख लेते हैं। Construct an angle BAC of 50 degrees using protractor. अभी तक हमने प्रोटेक्टर की मदद से एंगल कंस्ट्रक्ट किया है। इसके बाद हम एक कंपास लेंगे और इसको इतना ओपन कर लेंगे कि हम आसानी से आर्क्स ड्रॉ कर सकें। और अब इसका नीडल पॉइंट हम रखेंगे पॉइंट ए के ऊपर और यहाँ पर एक आर्क ड्रॉ करेंगे जो रे ए बी को कट करेगी पॉइंट पी पर और रे ए सी को कट करेगी पॉइंट क्यू पर। इसके बाद ये हम स्टेप लिख लेते हैं। Taking A as centre, draw an arc to cut the ray A B at point P and A C at point Q. अब हम स्केल की मदद से एक और रे ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पर, यहाँ पर एक रे ड्रॉ कर लेते हैं इसके सामने ही। तो ये हमने एक रे ड्रॉ कर ली।
और इसको हम नाम दे देते हैं एक्स वाई का, और इसे हम अपने स्टेप्स में लिख लेंगे ड्रॉ अ रे एक्स वाई। इसके बाद हम कंपास लेंगे और इसको इतना ओपन करेंगे कि इसका रेडियस इक्वल आ जाए ए पी के। अब हम इसको पॉइंट एक्स पर रखेंगे इस तरह से और एक आर्क ड्रॉ करेंगे। इस तरह से हम एक आर्क ड्रॉ करेंगे जो रे एक्स वाई को कट करेगी, जिस पॉइंट पर उसे हम कह देते हैं एल। तो ये हमने एक आर्क, अ, ड्रॉ कर ली और ये स्टेप लिख लेते हैं, taking X as centre draw an arc of radius equal to A P और A Q to cut the ray X Y at point L. इसके बाद अब हम फिर से कंपास लेंगे और इसका रेडियस अब कितना रखना है, इसका रेडियस रखना है पी क्यू के इक्वल। यहाँ पर पॉइंट पी है और इसको ओपन करेंगे पी क्यू जितना, और अब इसे रखेंगे पॉइंट एल के ऊपर और इसकी मदद से हम एक आर्क ड्रॉ करेंगे जो पहले वाली आर्क को कट करेगी, और जिस पॉइंट पर कट करेगी उस पॉइंट को हम कह देते हैं एम। ये पॉइंट हम लिख लेते हैं taking L as centre draw an arc of radius P Q to cut the previous arc at point M. इसके बाद हम पॉइंट एम को एक्स से मिलाते हुए एक रे ड्रॉ कर लेते हैं। तो इस तरह से हम स्केल रखेंगे और पॉइंट एक्स को एम से ज्वाइन करते हुए एक रे ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये जो हमारे पास रे आई है इसको हम नाम दे देते हैं एक्स जी का, और ये स्टेप लिख लेंगे draw a ray X Z passing through point M. तो अब ये जो हमारे पास एंगल आया है एंगल वाई एक्स जी, ये इक्वल होगा 50 डिग्रीज के, यानी उसका कंग्रेंट एंगल हमने यहाँ पर ड्रॉ कर लिया है। अगर हम ये देखना चाहें कि क्या ये 50 डिग्रीज के इक्वल है तो हम यहाँ पर प्रोटेक्टर रखकर चेक कर सकते हैं। तो हम एक प्रोटेक्टर लेंगे, इसका मिडल पॉइंट यहाँ पर रखेंगे पॉइंट एक्स के ऊपर, और इसकी ये जो जीरो वाली लाइन है ये हम रे एक्स वाई के ऊपर रखेंगे। तो जो दूसरी रे है एक्स जेड इसे 50 डिग्रीज के बिल्कुल साथ आना चाहिए। तो इसे हम इस तरह से रखते हैं और यहाँ से देख सकते हैं कि एक्स जेड 50 डिग्रीज के बिल्कुल साथ है। तो इसका मतलब ये है कि हम ने जो कंग्रेंट एंगल ड्रॉ किया है वो बिल्कुल ठीक ड्रॉ हुआ है। तो हम लिखेंगे angle Y X C is the required congruent angle. तो आज की वीडियो में हमने देखा कि अगर हमें एक एंगल गिवन हो तो उस जैसा यानी उसी जितना कंग्रेंट एंगल हम किस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक था कंस्ट्रक्शन ऑफ Congruent Angles।